Hello guys, good evening to all of you. Hope you all are doing well. Myself Muskan Kaidata. आज की इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं UGC NET Political Science की यूनिट वन के नागरिकता वाले टॉपिक को, यानी कि citizenship. तो आइए सबसे पहले समझते हैं नागरिकता के अर्थ को। नागरिकता एक व्यक्ति और समाज के बीच का संबंध है। यहाँ समाज राजनीतिक एंटिटी के रूप में जाना जाता है। नागरिक व्यक्ति की एक राजनीतिक समुदाय की सदस्यता को औपचारिक रूप से विवेचित करने की अवधारणा है। इस सदस्यता से अधिकार और उत्तरदायित्व निर्धारित होते हैं जो व्यक्ति व राजनीतिक समुदाय के मध्य संबंधों को निरूपित करते हैं। इसका तात्पर्य ये है कि जब हम किसी राजनीतिक समुदाय या देश की नागरिकता प्राप्त करते हैं तो उसके साथ हमें कुछ अधिकार और उत्तरदायित्व मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, भारत के नागरिक होने के नाते हमें भारतीय संघ द्वारा कुछ अधिकार प्रदान किए गए हैं, जिसमें सरकार में भाग लेने का, चुनाव लड़ने का, मत देने का, जीवन का स्वतंत्रता का अधिकार शामिल है। तो वहीं हमारे कुछ उत्तरदायित्व भी बनते हैं कि हम अपना कर अदा करें, हम भारत की एकता अखंडता के लिए कार्य करें, उसके विकास के लिए, उसके हित में कार्य करें। तो ये दो तरफा अवधारणा है, यानी कि अधिकार और उत्तरदायित्व इसमें साथ-साथ चलते हैं। नागरिकता और आवासीयता में काफ़ी अंतर होता है। इसका सीधा सा तात्पर्य ये है कि किसी स्थान पर रहने मात्र से हम उस स्थान की नागरिकता प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि आवासीयता नागरिकता नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम कुछ समय से इंग्लैंड में रह रहे हैं तो इसका ये अर्थ नहीं होता कि हम इंग्लैंड के निवासी हैं। हमें वहाँ की नागरिकता प्राप्त करने के लिए जो एक सेट क्राइटेरिया होता है वो फॉलो करना पड़ता है। जैसे भारत में नागरिकता के लिए एक सेट क्राइटेरिया होता है, या जन्म से, विवाह के द्वारा, इन चीज़ों से हम नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। नागरिकता के विचार यूनानी युग में अरस्तु द्वारा प्रतिपादित किए गए थे, लेकिन अरस्तु के जो विचार थे वे संकीर्ण विचारधारा पे आधारित थे, क्योंकि उस समय सभी को नागरिकता का अधिकार प्राप्त नहीं था। उस समय नागरिकता का अधिकार राजनीतिक भागीदारी के रूप में देखा जाता था, इसीलिए इसे नागरिक गणतंत्रवाद भी कहा जाता था।
आधुनिक युग में नागरिकता का विचार वैधानिक रूप से परिवर्तित हो गया है, जिसमें नागरिकों को कुछ मूलभूत अधिकार प्राप्त हुए जो विदेशियों को प्राप्त नहीं है। इसका सीधा सा तात्पर्य ये है कि आज नागरिकों और विदेशियों में फ़र्क है, यानी कि कुछ अधिकार सिर्फ और सिर्फ देश के नागरिकों को प्राप्त है, जैसे कि मतदान का अधिकार, कर देने का अधिकार। इसीलिए वर्तमान जो युग में नागरिक का अभिप्राय शासन में सहभागिता की बजाय एक मतदाता और कर देने वाले सदस्य के रूप में होता है। टी एच मार्शल के अनुसार नागरिकता एक राजनीतिक समुदाय में पूर्ण और समान सदस्यता होती है, यानी कि जब आप एक समुदाय में, एक राजनीतिक समुदाय में अपनी पूर्ण सदस्यता और अपनी समान सदस्यता, यानी कि सभी के मुकाबले में समान सदस्यता को हासिल करते हैं तो वो नागरिकता होती है। वर्तमान समय में नागरिकता से तीन प्रकार के अधिकार जुड़े हैं, जिसमें सबसे पहला अधिकार नागरिक अधिकार है। इसमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित अधिकार शामिल है, जो राज्य के खिलाफ शक्ति के रूप में प्रयुक्त होता है, क्योंकि नागरिक अधिकार में नागरिकों को केंद्रीय विषय माना जाता है। उसके सर्वोच्च विकास के लिए, उसके सर्वांगीण विकास के लिए ये जो हम अधिकार देते हैं वो राज्य के विरुद्ध, यानी कि निरंकुश राज्य के विरुद्ध हो सकते हैं। राजनीतिक अधिकार, व्यक्ति अपने देश की राजनीतिक जीवन में भाग ले और मतदान करे, इस प्रकार के जो अधिकार है वो राजनीतिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं। यानी राजनीति में सहभागिता का हमारा अधिकार एक राजनीतिक अधिकार है, जो कि लोकतंत्र की संसदीय संस्थाओं से संबंधित है, जिसमें हम जो है राजनीतिक संस्थाओं से जुड़ते हैं। सामाजिक अधिकार की अगर हम बात करें तो सामाजिक अधिकार सामाजिक और सांस्कृतिक जो विरासतें होती है उसको साझा करने का अधिकार होता है। समाज में अपनी संस्कृति को एक साझा आधार प्रदान करने का हमारा अधिकार होता है। सामाजिक और नागरिक अधिकारों में कई बार टकराव देखा जाता है। ये इसीलिए है क्योंकि नागरिक अधिकारों में केंद्रीय विषय नागरिक होता है, जबकि सामाजिक अधिकार समाज के हित के लिए कार्य करने पर बल देता है। तो कई बार समाज और राज्य के हित आपस में टकराते हैं, जिससे सामाजिक और नागरिक अधिकारों में टकराव देखा जा सकता है। अब बात करते हैं नागरिकता के विकास की। तो नागरिकता बहुत पुराने समय से प्रचलित है। हालाँकि पुराने समय में इसका विचार जो है काफ़ी संकीर्ण था और आज के समय में ये विकसित हो चुका है। तो समझते हैं नागरिकता की प्राचीन अवधारणा।
नागरिकता की प्राचीन अवधारणा जो मुख्य रूप से ग्रीक राज्यों में उपस्थित थी, जहाँ पर जनसंख्या को मुख्यतः दो हिस्सों में बांट दिया गया था। वो हिस्से थे नागरिक के और दास के। वहाँ पे नागरिकों को क्या है, आप सामाजिक और राजनीतिक और जो नागरिक अधिकार है वो प्रदान करते थे, लेकिन दासों को ये सब अधिकार प्राप्त नहीं थे। नागरिकों को उच्च स्थिति प्राप्त थी, वहीं दास निम्न स्थिति में थे। इसी प्रकार क्या है, ये एक तरीके की संकीर्ण भागीदारी थी, संकीर्ण नागरिकता थी, क्योंकि इसमें दासों को ना तो अधिकार प्राप्त थे और ना ही नागरिकता। केवल वही लोग नागरिक की श्रेणी में आते थे जो शासन में हिस्सेदारी करते थे और दासों को शासन में हिस्सेदारी का कोई विकल्प नहीं दिया गया था। इसी के साथ साथ महिलाएँ, बच्चे, बूढ़े और मानसिक रूप से विकृत जो मनुष्य है उनको भी उस समय नागरिकता प्राप्त नहीं थी। केवल वो वे जो व्यक्ति नागरिक और राजनीतिक अधिकारों का आनंद लेते थे और जो राज्य के राजनीतिक और नागरिक जीवन में भाग लेते थे उन्हें ही नागरिकता प्रदान थी और ऐसे लोगों को पैट्रिसियन कहा जाता था। अब बात करें मध्यकाल की, तो मध्यकाल में नागरिकता का विचार थोड़ा सा विकसित हुआ, इतना संकीर्ण नहीं रहा, लेकिन इसमें क्या हुआ कि जो नागरिकता का विचार वो सुरक्षा से जुड़ गया। व्यक्ति की सुरक्षा के लिए व्यक्ति राज्य पर निर्भर हो गया। ये जो है नागरिकता की एक निष्क्रिय अवधारणा के रूप में जाना जाता है। अब बात करते हैं नागरिकता की आधुनिक अवधारणा की। तो वर्तमान समय में नागरिकता का जो विचार है वो सक्रिय और व्यापक नागरिकता है। इसमें स्वतंत्रता और समानता के बीच संतुलन स्थापित किया गया है, यानी व्यक्तियों को जो नागरिक है उनको स्वतंत्रता और समानता दी गई है और उसमें ऐसा नहीं है कि भाई आपको समानता ज़्यादा दे दी गई है और स्वतंत्रता कम, बल्कि स्वतंत्रता और समानता के बीच एक निश्चित संतुलन देखा गया है जो कि विकास के लिए ज़रूरी हो, होता है। अब जानते हैं नागरिकता की विशेषताओं के बारे में। तो यह एक राजनीतिक इकाई के अंतर्गत व्यक्तियों को सदस्यता प्रदान करती है। जो मैंने पहले कहा कि जब हम किसी समुदाय, किसी राज्य, किसी देश में एक औपचारिक रूप से जुड़ते हैं तो हम उसके सदस्य बन जाते हैं। जैसे भारत के विषय में अगर हम भारत में जन्मे हैं, हमारे माता पिता पहले से ही भारत में रह रहे हैं, भारत के निवासी है, तो हमें जन्मजात नागरिकता प्राप्त हो जाती है। तो वहीं अगर कोई बाहर का व्यक्ति भारत के नागरिक से विवाह कर लेता है तो उसे भारत की नागरिकता प्राप्त होने के हो जाती है और इसके अलावा हम भारत की नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं।
तो हमें भारत की सदस्यता प्राप्त, भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाती है। नागरिक व्यक्तियों में अस्मिता बनाती है। तो जैसे नागरिकता हमें अधिकार और कर्तव्य दोनों सुनिश्चित करती है, समानता और स्वतंत्रता देती है, जो कि व्यक्ति के विकास के साथ साथ उसकी अस्मिता को भी बढ़ाते हैं। नागरिकता कुछ ऐसे मूल्यों के समूह को निर्मित करती है जो किसी राजनीतिक इकाई के सामान्य शुभ के प्रति प्रतिबद्धता स्थापित करते हों। सहभागिता को सुनिश्चित करने की भूमिका का निर्वाह किया जाता है, यानी कि नागरिक समाज में अपनी भागीदारी अधिक सुनिश्चित करते हैं। जैसे कि भारत की बात करें तो भारत में विदेशियों को सरकार के के शासन तंत्र में हिस्सा लेने की आज़ादी नहीं है, उनको वो अधिकार प्राप्त नहीं है, मत का अधिकार प्राप्त नहीं है, प्रतिनिधि चुनने का अधिकार प्राप्त नहीं है। तो जो भारत के नागरिक हैं उनको मत देने का अधिकार प्राप्त है, तो मत देकर वो अपने प्रतिनिधि चुनते हैं और राजनीति में सहभागिता को सुनिश्चित करते हैं। इससे हम भारत की नागरिकों में भारत के प्रति जो है सहभागिता की भावना को देख सकते हैं। नागरिकता शासन की प्रक्रिया से संबंधित है, जिसमें संरचनाओं, कानूनों, प्रलेखों को समझना और उनका प्रयोग करना और ज्ञान प्राप्त करना जैसी चीज़ें आती हैं। अब अब आता, अब बात आती है कि नागरिकता के निर्धारक तत्व कौन-कौन से हैं। तो व्यक्ति को नागरिकता देने के अलग-अलग मानदंड हो सकते हैं। जन्म के आधार पर तो नागरिकता स्वचालित होती है, यानी कि अगर हम किसी देश में जन्म लेते हैं तो हमें वहाँ की नागरिकता स्वतः प्राप्त हो जाती है। इसका ये मतलब है कि ये स्वचालित होती है। लेकिन अन्य विषयों में नागरिकता के लिए आवेदन की ज़रूरत पड़ती है। तो आइए समझते हैं नागरिकता के निर्धारक तत्व। सबसे पहले जन्मजात नागरिकता की बात करते हैं, जो जन्म के आधार पर नागरिकता को प्राप्त होने का समर्थन करती है। इस नागरिकता में व्यक्ति के माता-पिता में से किसी एक को संबंधित देश का नागरिक होना ज़रूरी होता है। एक देश के भीतर जन्म लेने पर इस प्रकार की नागरिकता में व्यक्ति जिस देश की परिधि में जन्म लेता है उसे वह उसे उस देश की नागरिकता मिल जाती है। जैसे इंग्लैंड में इस प्रकार की नागरिकता का प्रचलन है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई व्यक्ति इंग्लैंड में जन्म लेता है तो वो इंग्लैंड की परिधि में जन्मा है तो उसे इंग्लैंड की नागरिकता प्राप्त होगी। इसका ये अर्थ है। विवाह द्वारा नागरिकता, यानी कि जो नागरिकता हमें विवाह करने के पश्चात मिलती है, जो विवाह पर आधारित प्रक्रिया से संबंधित होती है। इसमें हम किसी अन्य देश के नागरिक से अगर विवाह करते हैं तो हमें उस देश की नागरिकता प्राप्त हो जाती है।
प्रकृतिकरण का अर्थ है राज्य उन लोगों को नागरिकता प्रदान करते हैं जिन्होंने कानूनी रूप से देश में प्रवेश किया हो और एक निश्चित अवधि से वहाँ रहते हो। यानी कि कोई निश्चित अवधि से अगर किसी संबंधित देश में रह रहा है और वो जो नागरिकता के सेट क्राइटेरिया है, जैसे कि सात साल होता है, दस साल होता है, तो उस अवधि को पूरा कर लेता है और उसके पश्चात नागरिकता के लिए आवेदन करता है तो उसे नागरिकता मिल जाती है उस देश की। इसी के साथ कई देशों में दोहरी नागरिकता की व्यवस्था है। जैसे अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में दोहरी नागरिकता की व्यवस्था है। वहाँ पे नागरिकों को राज्य और संघ दोनों की नागरिकता प्राप्त है। लेकिन अगर भारत की बात करें तो भारत में इकहरी यानी कि एकल नागरिकता की बात की जाती है। यानी संपूर्ण जो व्यक्ति है, जो संपूर्ण नागरिक है, वो भारत के नागरिक है, ना कि किसी पर्टिकुलर राज्य के। हम ये नहीं कह सकते कि ये कि हमें हिमाचल की नागरिकता प्राप्त है या हमें केरल की नागरिकता प्राप्त है। हम कहेंगे कि हमें भारत की नागरिकता प्राप्त है। हमारा वो एकल स्वरूप की नागरिकता का जो अर्थ है वो है कि संघ की ही नागरिकता का प्राप्त होना। नागरिकता के संबंध में बहुत से विचारकों ने अपने भिन्न भिन्न विचार दिए हैं और इसी से है जो भिन्न विचार उभरे हैं। जैसे कि सबसे पहले हम इसमें नागरिकता का उदारवादी विचार समझेंगे। नागरिकता का आधार नागरिक अधिकार होते हैं। नागरिकता का उदारवादी विचार मानता है कि नागरिकता का आधार व्यक्तिवाद की धारणा पे आधारित होना चाहिए। यानी कि ये उदारवादी विचार क्या है कि ये व्यक्ति के संबंध में उदार दृष्टिकोण अपनाता है। नागरिकता ऐसे एक सॉरी नागरिकता एक कानूनी स्थिति है जो राज्य के हस्तक्षेप से उससे बचाने के लिए व्यक्ति को कुछ अधिकार उपलब्ध कराती है। फॉर एग्जाम्पल कि भारत में स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है, समानता का अधिकार प्राप्त है, बोलने का अधिकार प्राप्त है, तो ये इसलिए है ताकि राज्य जो है व्यक्ति के विकास को अवरुद्ध ना कर सके। अगर हम बात करें, हमें विरोध करने का भी अधिकार प्राप्त है जो हमारी बोलने की स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है, वो इसलिए क्योंकि हम राज्य की गलत नीतियों का विरोध कर सकें। टी एच मार्शल ने अपनी रचना सिटीजनशिप एंड सोशल क्लास 1950 में नागरिकता को समुदाय की पूर्ण सदस्यता के रूप में बताया, जो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। मार्शल नागरिकता विकास के लिए अधिकारों को महत्व देते हैं, यानी कि नागरिकता के विकास के साथ अधिकारों को जोड़ देते हैं। उनके अनुसार नागरिकता के पहले चरण में नागरिक अधिकारों की प्राप्ति हुई, जिसमें स्वतंत्रता एवं संपत्ति के अधिकार को अधिक महत्ता दी गई थी। यह मुख्यतः संवैधानिक लोकतंत्र में विद्यमान होते हैं।
अब बात करते हैं नागरिकता के दूसरे चरण की, जो मार्शल कहते हैं। नागरिकता के दूसरे चरण में व्यक्तियों को राजनीतिक अधिकार प्राप्त हुए, जिसमें मत देने का अधिकार सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना गया। फिर नागरिकता के तीसरे चरण में सामाजिक अधिकार प्राप्त हुए, जिसके द्वारा कल्याणकारी राज्य का विकास हुआ। मार्शल के अनुसार नागरिकता एक सामाजिक परिस्थिति है जो वर्ग विभाजित समाज और पूंजीवादी विषमता में विद्यमान नहीं होती। इसका सीधा सा तात्पर्य ये है कि अगर समाज वर्ग विभाजित होगा और पूंजीवादी विषमता पाई जाएगी वहाँ, तो वहाँ नागरिकता नहीं होगी। नागरिकता एक संगठित संघ में, एक संगठित समाज में निर्मित होती है। इसके अलावा वो तीन प्रकार के अधिकारों की बात करते हैं, नागरिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार और सामाजिक अधिकार, जो भिन्न भिन्न समय अवधि में उत्पन्न हुए। सबसे पहले नागरिक अधिकार आए, फिर राजनीतिक अधिकार और फिर सामाजिक अधिकार, जो कि व्यक्ति के सर्वांगीण विकास के लिए ज़रूरी होते हैं। अब बात करते हैं नागरिकता के मार्क्सवादी विचार की। तो नागरिकता वर्ग संघर्ष के उप उत्पाद आर्थिक पक्ष से संबंधित है। तो जो नार सॉरी तो जो नागरिकता का मार्क्सवादी विचार है वो वर्ग संघर्ष के उप उत्पाद के रूप में जाना जाता है और ये नागरिकता के आर्थिक पक्ष से संबंधित है। मार्क्स ने अपनी रचना ऑन द जेविस कंसेशन 1844 में नागरिकता से संबंधित विचार दिया था। द जेविस क्वेश्चन है ये, 1844 में नागरिकता से संबंधित विचार दिया था। उनके अनुसार पूंजीवादी समाज में सर्वहारा वर्ग नागरिक की श्रेणी में नहीं आता, उसे किसी प्रकार की नागरिकता या अधिकार प्राप्त नहीं होते। उनका ये कहने का इसलिए तात्पर्य था क्योंकि वो राज्य को एक शोषणकारी संस्था के रूप में मानते हैं। वो मानते हैं कि जो जो धनवान लोग हैं, जो उच्च पद के लोग हैं, केवल उन्हीं को नागरिकता प्राप्त होती है। उनके अनुसार अधिकार केवल बुजुर्गा वर्ग को प्राप्त है और यही नागरिकता है, यानी कि बुजुर्ग बुजुर्गा वर्ग जो है वही नागरिकता की श्रेणी को और जो क्राइटेरिया है उसको पूरा करते हैं। उनके अनुसार नागरिकता के बाद जो है, नागरिकता जो है क्रांति के बाद समाप्त हो जाएगी, इसीलिए नागरिकता एक अस्थायी अवधारणा है और इसका होना न होना उतना ज़रूरी नहीं है। ये मानते हैं कि नागरिकता का अधिकार अस्थायी अधिकार है, क्योंकि क्रांति के बाद तो वैसे भी वर्ग विहीन समाज और राज्य विहीन समाज की स्थापना होनी है। नव उदारवादियों के विचारानुसार नागरिकता के विषय में सैमुअल समाइल ने अपने विचार दिए। नागरिकता के विषय में सैमुअल समाइल ने विचार देते हुए कहा कि नागरिकता का अभिप्राय नागरिकों में गरिमा और आत्मसम्मान का विकास करना है। वे व्यक्तियों के विकास के साथ साथ उनकी गरिमा और आत्मसम्मान को भी बढ़ावा देते हैं। यह किसी समुदाय विशेष से जुड़ा विचार नहीं है, क्योंकि ये भी उदारवादियों की ही भांति व्यक्ति को है, नागरिकता का केंद्र मानते हैं और नागरिक अधिकारों को नागरिकता का केंद्र मानते हैं। तो इसीलिए बट इसमें ऐसा है कि नागरिकों को गरिमा और आत्मसम्मान को विकसित करना अधिक आवश्यक हो जाता है। नागरिकता का समुदायवादी विचार। नागरिकता के समुदायवादी विचार का अर्थ है व्यक्ति का अस्तित्व समुदाय से पहले नहीं है। समुदायवादी समुदाय को ज़्यादा महत्व देते हैं। ये कहते हैं कि अगर समुदाय नहीं होगा तो व्यक्ति का अस्तित्व होना ना होना एक बराबर है। व्यक्ति को समुदाय के साथ खुद की पहचान करनी चाहिए जिसमें वो खुद समुदाय का हिस्सा हो। सामुदायिक विचारक चार्ल्स टेलर ने नागरिकता के विषय में अपने विचार देते हुए कहा था कि नागरिकता यदि अधिकारों के विचार से संबंधित है तो यह समुदाय के रूप में प्राप्त की जाती है। यानी कि नागरिकता का जो अधिकार है वो हमें समुदाय के सदस्य होने के नाते ही प्राप्त होता है। अगर हम समुदाय से बाहर है तो हमें नागरिकता का अधिकार नहीं मिल सकता। सामुदायिक मूल्यों को संरक्षित करना और संस्कृति को बनाए रखना ही नागरिकता का मूल उद्देश्य होता है, ये समुदायवादी विचारक मानते हैं। 1955 में जो मिल विल किमलिका है, उन्होंने अपनी रचना बहुसंस्कृतिक नागरिकता अल्पसंख्यक अधिकारों का उदारवादी सिद्धांत में अल्पसंख्यक अधिकारों के सामूहिक रूप को बताते हुए नागरिकता को बताया था। उनके अनुसार अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार नागरिकता के विषय में स्पष्ट होना चाहिए। नागरिकता के नागरिकता के संबंध में नारीवादी विचार की अगर हम बात करें तो नारीवादी विचार जो है पुरुष पुरुष वर्चस्व वाले समाज का घोर विरोधी रहा है। ये मानता है कि राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक जीवन में पुरुषों का वर्चस्व महिलाओं से ज़्यादा है। इसी कारण जो है महिलाएँ दूसरी श्रेणी की नागरिक बनकर रह गई हैं। नारीवादियों ने स्त्रियों के साथ भेदभाव का विरोध किया। उनके अनुसार जब तक परिवार में नारियों को समानता का दर्जा नहीं मिल जाता है, नागरिकता के विचार का व्यवहारिक चित्रण नहीं किया जा सकता। राजनीतिक और व्यक्तिगत जीवन में अंतर को समाप्त करके संवैधानिक प्रावधानों में नारियों की स्थिति में सुधार किया जाना चाहिए। नारीवादी विचारों में कहते हैं कि ना केवल सामाजिक जीवन में बल्कि व्यक्तिगत जीवन में भी नारियों का शोषण और नारियों की स्थिति पुरुषों से गौण रही है। और इस स्थिति को उभारने के लिए, इस स्थिति को दूर करने के लिए हमें महिलाओं को संवैधानिक आधार प्रदान करना चाहिए, उन्हें अधिक स्वतंत्रता, उन्हें समानता और उन्हें विशेष अधिकार देने चाहिए। इसमें वे उनकी मैटरनिटी लीव्स मैटरनिटी लीव्स वगैरह जो होती है, उनका भी विचार देते हैं और वो कहते हैं कि उन्हें गर्भपात का अधिकार होना चाहिए, उन्हें माँ बनने के पास अवकाश होने अवकाश का अधिकार होना चाहिए, उन्हें संपत्ति का अधिकार होना चाहिए। तो इससे क्या है कि नागरिक नागरिकता के संबंध में वो ये कहते हैं कि नारियों की स्थिति में सुधार आएगा, वे पुरुषों के समान होगी, वो गौण नहीं होगी। और इसी के संबंध में 1970 में उन्होंने एक विचार दिया था कि व्यक्तिगत ही राजनीतिक है, यानी कि जो व्यक्तिगत जीवन में होगा वही राजनीतिक जीवन में परिलक्षित होगा। इसीलिए नारियों की समानता की शुरुआत व्यक्तिगत जीवन से करनी पड़ेगी ताकि राजनीति में वो परिलक्षित हो। नारियों को सार्वजनिक जीवन में प्रवेश करना होगा ताकि नारियों की स्थिति में सुधार हो सके। बहुसंस्कृतिवादियों के अनुसार नागरिकता के विचारों की अगर हम बात करें तो ये मानते हैं कि नागरिकता एक बहुआयामी विचार है। नागरिकता व्यक्ति और समुदाय के मध्य पारस्परिक संबंध को सुनिश्चित करती है। व्यक्ति समुदाय के खिलाफ कुछ अधिकारों का हकदार होता है और समुदाय के प्रति कुछ कर्तव्यों का पालन करता भी होता है। यानी व्यक्ति समुदाय के भीतर रहकर कुछ अधिकारों को प्राप्त करता है और उसे उस समुदाय के प्रति अपने कर्तव्यों का भी निर्वहन करना पड़ता है। आधुनिक बहुलवादी समाज में उदारवादियों की नागरिकता के सार्वभौमिक विचार को अस्वीकृत कर दिया गया। उदारवादियों ने सबके लिए सार्वभौमिक विचार दिया था, सार्वभौमिक नागरिकता का विचार दिया था, लेकिन जो बहुलवादी समाज है वो ऐसा नहीं मानता, क्योंकि वह समुदाय विशेष के हितों के लिए, अल्पसंख्यक समुदाय के हितों के लिए भी कार्य करता है। इसमें जैसे स्त्री स्त्री संबंधित आंदोलन हो गए, किसान आंदोलन, मजदूर आंदोलन, जो अल्पसंख्यक आंदोलन थे जैसे दलित आंदोलन हो गए, इस पे हमारा ध्यान आकर्षित करता है कि वो भी समाज के ही हिस्सा है, वो भी समाज के ही लोग हैं और उन समुदायों को नागरिकता की वैसे ही प्राप्ति होनी चाहिए जैसे अन्य उच्च वर्गों को होती है। हालाँकि वो ये मानते हैं कि उनको ज़्यादा मतलब जो निम्न वर्ग के लोग हैं उन्हें ज़्यादा प्रति उन्हें ज़्यादा इनिशिएट की ज़रूरत है, उनकी तरफ ज़्यादा जो नीतियाँ बनाने की ज़रूरत है, उन्हें ज़्यादा स्वतंत्रता देने की ज़रूरत है। Will Kymlicka ने अल्पसंख्यकों को विशेष अधिकार देने की बात की है, यानी कि एक तरीके से जो संरक्षित भेदभाव की भावना है वो इसका वो जो है इसका समर्थन करते हैं। Will Kymlicka ने अल्पसंख्यकों के विशेष अधिकारों की बात की है, जिसमें सबसे पहले स्वशासित होने का अधिकार आता है, यानी कि अल्पसंख्यकों को शासन में समान अधिकार और सम्मान की प्राप्ति होनी चाहिए और वे स्वशासित होने के अधिकार से संबंधित हैं। पॉलीएथनिक अधिकार में अल्पसंख्यकों के धार्मिक और प्रवासी अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति को बचाए रखने और संरक्षित रखने का अधिकार है। यानी कि अल्पसंख्यक और धार्मिक अल्पसंख्यक जो भी होंगे, वो अपनी धर्म, वो अपनी संस्कृति को बचाए रख सकते हैं। जैसे भारत की बात करें तो भारत में अनुच्छेद उनतीस और तीस में क्या है, व्यक्तियों को सांस्कृतिक अधिकार प्राप्त है। व्यक्ति को इस तरह के धार्मिक, सॉरी, धार्मिक अल्पसंख्यक अधिकार प्राप्त है ताकि वे अपनी जो है धर्म की, अपनी संस्कृति की रख रखाव और उसकी जो है रक्षा कर सके। प्रतिनिधित्व का अधिकार की बात करें तो इसके अंतर्गत अल्पसंख्यकों को राजनीतिक व्यवस्था में भागीदारी का पूर्ण अधिकार होना चाहिए। ये जो बहुसंस्कृतिवादी विचारक हैं, ये अल्पसंख्यकों के हितों के लिए विशेष रूप से सजग भूमिका की मांग करते हैं। नागरिकता की विचार में अगला जो है विचार वो विभेदीकृत नागरिकता का आता है। विभेदित विभेदीकृत नागरिकता बहुसंस्कृतिवादियों की भांति ही जो है विभेद पे आधारित है। जैसे वो संरक्षित भेदभाव को प्रोत्साहित करते हैं तो विभेदीकृत नागरिकता विभेद को प्रोत्साहित करती है, विभेद का समर्थन करती है। इसके अनुसार आधुनिक बहुलवादी समाज में नागरिकों को विशेष अधिकार प्रदान करने की आवश्यकता है। मेरियन यंग ने विभेदीकृत नागरिकता का विचार दिया था। इसमें प्रजाति, लिंग जैसे विभेदों को ध्यान में रखकर नागरिकता प्रदान की जाती है। यानी कि ये मानते हैं कि हर व्यक्ति हर दृष्टि से समान नहीं होता, उसमें कुछ विभेद पाए जाते हैं और जब भी हम नागरिकता देते हैं तो हमें उन विभेदों को ध्यान में रखना चाहिए। उनका जो विभेद के आधार पर जो हमने नागरिकता दी है, हमें उसका सम्मान भी करना चाहिए। विभेदीकृत नागरिकता ये मानती है। अब बात करते हैं वैश्विक नागरिकता की। तो वैश्विक नागरिकता वैश्वीकरण के बाद अस्तित्व में आई थी। वैश्वीकरण का प्रभाव इस नागरिकता पर पड़ा था। इसमें नागरिकता का विचार केवल राष्ट्र कार्य से जुड़ा हुआ नहीं है, बल्कि बहुराष्ट्रीय संगठनों और संस्थाओं से भी जिम्मेदारी के भाव से जुड़ा हुआ है। यानी कि हमारी न केवल राष्ट्र के प्रति जिम्मेदारी बनती है, बल्कि पूरे विश्व के प्रति भी हमारी कुछ जिम्मेदारी बनती है। वैश्विक नागरिकता का आधार यही है। डेरेक बेंजामिन हीटर ने बहुल नागरिकता का विचार दिया था। इनके अनुसार यूरोपीय नागरिकता का दायित्व केवल उनकी सरकारों से ही जुड़ा हुआ नहीं है, बल्कि यूरोपियन यूनियन से भी जुड़ा हुआ है। यानी ये जो जो यूरोप के नागरिक हैं, वे केवल यूरोप की सरकार का ही समर्थन नहीं करते, यूरोप की सरकार के साथ जो उनको अधिकार मिलते हैं केवल उनके विषय में ही सजग नहीं होते, बल्कि उनकी जो कर्तव्य और अधिकार की भावना है वो यूरोपीय संघ से भी जुड़ी होती है, यूरोपीय यूनियन से भी जुड़ी होती है। ना अभी ये बात करते हैं हम निष्कर्ष की। तो यहाँ पे मैंने दोबारा से वही चीज़ें बताई है जो मैंने आपको पिछली स्लाइड्स में दिखाई थी, तो एक बारी रिवीजन के तौर पे हम इसे समझ लेते हैं। उदारवादी सिद्धांत यह नागरिकता का विकासवादी सिद्धांत है। टी एच मार्शल इस विचारधारा से जुड़े हुए मुख्य विचारक हैं। स्वातंत्र्यवादी सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार नागरिकता व्यक्तियों की स्वतंत्र इच्छा का प्रतीक है। रॉबर्ट नॉजिक इस विचारधारा के प्रमुख समर्थक और विचारक रहे हैं। यह विचार नागरिक जीवन के लिए बाजार समाज की परिकल्पना को उपयुक्त मानता है। गणतंत्रवादी सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति स्वयं को समूह के एक भाग के रूप में देखता है, जिसके द्वारा वह राजनीतिक प्रक्रिया में सक्रिय भागीदारी के लिए समर्थ बनता है। गणतंत्रवादी सिद्धांत के समर्थक हन्ना एरेंट हो गए, माइकल वॉल्जर हो गए, बेंजामिन बार्बर हो गए। मार्क्सवादी सिद्धांत में गिडिंस इसके विचारक रहे हैं, जिन्होंने बहुलवादी सिद्धांत के अनुसार नागरिकता का विकास एक जटिल और बहुआयामी प्रक्रिया है, ये बहुलवादी सिद्धांत मानते हैं। बी एस टर्नर ने अपनी रचना सिटीजनशिप एंड सोशल थ्योरी, जो कि बहुलवादी सिद्धांत के एक बहुत इम्पोर्टेंट विचारक है, मैं नागरिकता को बहुलवादी सिद्धांत के रूप में विकसित किया। मुक्तिवादी सिद्धांत सेम जो मैंने आपको अभी स्वतंत्रवादी सिद्धांत के बारे में बताया। तो ये उन्नीस सौ उनासी में जो है मार्गरेट थैचर के नेतृत्व वाली ब्रिटिश रूढ़िवादी सरकार में मुक्तिवादी नागरिकता के आधार पर पनपा था। सामाजिक अधिकारों के ऊपर बाजार के अधिकारों का महत्व देता है। नागरिक व्यक्तियों के मध्य मुक्त विकल्प और अनुबंध का उत्पाद है। रॉबर्ट नॉजिक भी इसके मुख्य प्रतिपादक हैं। उनके अनुसार व्यक्ति अपने मूल्य, विश्वासों और वरीयताओं के लिए निजी गतिविधि, बाजार विनिमय और संघ का सहारा लेते हैं। नागरिकता के संबंध में गांधी जी का विचार भी है, जो उन्होंने सार्वजनिक कल्याण और सक्रिय नागरिकता के संबंध में दिया है। बहुलवादी सिद्धांत, बहुलवादी आयाम की बात करते हैं। बी एस टर्नर इनके मुख्य विचारक हैं। उनकी रचना थी citizenship and capitalism, the debate over reformism उन्नीस सौ छियासी। ठीक है, अब यहाँ बात करते हैं प्रीवियस क्वेश्चंस की। तो नागरिकता से संबंधित प्रीवियस क्वेश्चन आया था, नागरिकता के बहुलवादी सिद्धांत का सर्वोत्तम प्रतिपादक कौन था? तो ये मैंने अभी आपको वीडियो में बता दिया है, तो आप ये क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर सकते हैं। वंदना शिवा निम्नलिखित में से किस रूप में जानी जाती है? तो आपको बताना है कि वो उत्तर आधुनिकवादी है, मार्क्सवादी है, पर्यावरण हितैषी, नारीवादी, इकोफेमिनिस्ट है या फिर रूढ़िवादी है। अब यहाँ पे भारत की नागरिकता से संबंधित प्रीवियस ईयर एक क्वेश्चन है, भारत की नागरिकता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? नागरिकता संबंधी प्रावधान 26 नवंबर उन्नीस को लागू हुए। यदि कोई व्यक्ति किसी अन्य देश के नागरिकता ले लेता है तो उसकी भारत की नागरिकता खत्म हो जाती है। भारत का एक नागरिक एक साथ अन्य देश का नागरिक भी हो सकता है। संसद के पास यह शक्ति है कि वह नागरिकता को ग्रहण करने और उसे ख़त्म करने से संबंधित प्रावधान बना सकता है। तो इसका भी आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिए। Thank you.